बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सऊदी अरब से लाइव हूं जी आपके साथ, मैं आपको दे दूंगा आज की एक ब्रेकिंग न्यूज। ब्रेकिंग न्यूज बोलूंगा आज, अपडेट नहीं बोलूंगा क्योंकि ये भाई खबर ही ऐसी है, मेरी तरफ से नहीं किसी बंदे की तरफ से ये शाया की गई है। इसके ऊपर जो भी डिटेल आ रही है, मकतब अमल का नाम लेकर बाकायदा ये खबर शाया की जा रही है, वो आप भाइयों के साथ इस वीडियो में तफसील से शेयर करता हूं। यहां पर शायद मैं वीडियो आपको पहले चलाकर दिखा दूं जी। उसमें लिखा हुआ है सऊदी अरब की न्यू खबर, सऊदी अरब की ब्रेकिंग न्यूज, iqama fees तीन हजार पांच सौ यानी कि पैंतीस सौ रियाल कर दी गई सिर्फ और सिर्फ। मकतब अमल का ऐलान, हरूब iqama एक्सपायर, उमरा वाले यानी कि हरूब जिनका हुआ है, जिनके कफील ने उनकी मतलूब डाली हुई है, जिनके इकामे एक्सपायर हैं, चाहे एक है, दो है, चार है, पांच है, जितने भी है, या उमरा पर आए ज़ायरीन। आपको पता है जी उमरा करने कुछ बंदे आते हैं, वहां से भाग जाते हैं, वहां पर काम करते हैं साल दो साल, जितनी देर साल काम चले चले बाद में पकड़े गए तो जाएंगे। अभी हाल ही में मेरा एक बहुत अच्छा जानने वाला बंदा, एक पठान था, बुजुर्ग आदमी था, मुझे उस टाइम खुद से आप यकीन करें पता चला जब उसको भाई हथकड़ी लग गई थी और पता चला था कि इसके पास जो Iqama है वो पहले का है, जब ये पहले Saudi Arabia में रह के गया था। अभी ये उम्रा पर आया हुआ था, एक साल डेढ़ साल हो गया था, और वहां उम्रे पर आकर वो काम किए जा रहा था। अगर वो Iqama पूछता तो वो पुराने वाला दिखा रहा था, तो वो पकड़ा गया था, उसको पाकिस्तान भेज दिया गया था। ऐसे भी होता है उम्रा ज़ायरीन, ये वाले जो ऐसे मैंने आपको बोला ये होते हैं जी उम्रा पर आए हुए बाहर काम वगैरह करते हैं, इन सब का kharoj लग रहा है और ये अपने कंट्रीज में वापस जा सकते हैं, यानी कि इन पर भी तमाम तर पाबंदियां उठा ली गई हैं। ये आए, अपना kharoj लगवाएं, अपनी टिकट लें और अपनी कंट्री में वापस जाएं। सबसे अहम चीज जो इसमें बातें तो सब अहम है जी, मकतब अमल का नाम लेकर यह खबर शाया की जा रही है, iqama fees सिर्फ और सिर्फ पैंतीस सौ रियाल। और ये जो kharoj वाली बात जो मैंने आपको समझा दी है, इसके मुतल्लिक आपको बता दूं। सबसे पहले इकामे फीस के मुतल्लिक बात करेंगे। साई खास वगैरह जो आमल हजरात हैं, यानी कि साई खास वगैरह के जो आमल घरों में काम वगैरह करते हैं, उनकी फीस होती है जी पांच सौ से एक हजार के अराउंड में उनका Iqama तजदीद हो जाता है, रीन्यू हो जाता है एक साल का। और उसके अलावा तमाम तर बहने वाले आमल शाहना है, आमल खास है, और दूजा आमल तंजीफ है, आमल मुमानी है, मुनासबात वाले हैं, और उसके अलावा जितने भी बहने हैं Saudi Arabia में फनी फनी और इंजीनियर वगैरह के शोबे में भी आते हैं जो महीने, उनके भाई काम में आपको पता है जी आठ हजार से बारह हजार के अराउंड में तजदीद होते हैं, न्यू बनते हैं। तो भाई ये काफी ज्यादा फीस है। इस खबर को लेकर सोशल मीडिया पर काफी न्यूज गर्दिश की जा रही है और मुझे कुछ भाई कमेंट करके पूछ भी रहे थे कि क्या भाई मकतब अमल ने क्या वाकया ही ऐलान कर दिया है, क्योंकि चौदह मार्च के बाद बहुत से ऐसे ऐलानात आप सुन रहे हैं जो कि भाई खुद देखकर बंदा हैरान हो रखा है कि पैंतीस सौ रियाल का क्या वाकया Iqama कर दिया है। कुछ बंदे यकीन इसलिए कर रहे हैं क्योंकि अभी भाई तमाम तर अफराद खुद से अपना Iqama तजदीद कर सकते हैं। तो इसके मुतल्लिक सबसे पहले इकामे के मुतल्लिक आपको बता दूं कि ऐसा कोई भी ऐलान मकतब अमल जवाज़ात वज़ारत दाखिलिया की तरफ से कोई भी किसी किस्म का ऐलान नहीं किया गया है। ये बंदा सरासर झूठ बोल रहा है आपके साथ, अपनी तरफ से लाइक्स वगैरह लेने के लिए इस न्यूज के ऊपर जो आपको दिखा रखा है जी इकामे की फीस पैंतीस सौ रियाल कर दी गई है। उसके बाद बात कर लेते हैं Iqama एक्सपायर वाले, हरूब वाले और उम्रा पर आए हुए, तो इनके मुतल्लिक है इनके kharoj लग रहे हैं कि नहीं लग रहे हैं। सबसे पहले Iqama एक्सपायर वाले, तो Iqama एक्सपायर वालों के लिए भाई ये न्यूज है कि आप अगर एग्रीमेंट करते हैं अपने अपने कफील के साथ तो ठीक है, अगर आप एग्रीमेंट किसी भी कफील के किसी भी और बंदे के साथ नहीं करते हैं तो आपका तीन माह के अंदर खुद ब खुद kharoj लग जाएगा। फिर बाद में आपके पास सिर्फ और सिर्फ पंद्रह दिन टाइम होगा, अपनी टिकट लें और जाएं। उसके बाद बात कर लेते हैं दूसरे नंबर पर कि हरूब वाले बंदे, हरूब जिनका पहले हो चुका है जी हो चुका है, अभी कोई भी कफील किसी भी बंदे का हरूब नहीं दे सकता है जब तक कि उसका Iqama नहीं लगवा देता है। अगर Iqama लगा भी हुआ है, आप भाई कफील से उसके पास आपका एग्रीमेंट का पेपर नहीं है, आप नई जगह पर जाकर एग्रीमेंट करते हैं, वहां पर काम करते हैं, तो फिर भी कफील आपका हरूब नहीं दे सकता है। बात कर लेते हैं उम्रा ज़ायरीन के मुतल्लिक। तो उम्रा ज़ायरीन के मुतल्लिक मैंने आपको आगे एक पठान बाबे की स्टोरी सुना दी है। उनको तो जब भी पकड़ा जाएगा जेल में रखा जाएगा और उसके बाद सफर कर दिया जाएगा। ये भी झूठ है कि कोई भी Iqama एक्सपायर हरूब वाला, उम्रा वाला कोई भी जाए kharoj लगवाए और टिकट ले अपनी कंट्री में जाए, ये भी न्यूज झूठ है। अभी तक कोई भी किसी किस्म की ऐसी सहूलियात नहीं दी गई है। हाँ, माजी में मैंने देखा है एक दो दफा सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से यह जरूर कहा गया था कि तमाम तरह ऐसे बंदे जिनके भाई इकामे वगैरह एक्सपायर हैं, रूब वाले, हरूब वाले हैं, वो अपने या तो कफील बदल लें, अपने कफील चेंज भी कर सकते हैं, या नहीं कर सकते हैं तो आप अपनी टिकट लेकर अपनी कंट्री में वापस जा सकते हैं। तो ऐसी सहूलियत माजी में दी गई थी, अभी इनके मुतल्लिक कोई किसी किस्म की न्यूज नहीं दी गई है। ये एक फेक न्यूज है, ये बंदा झूठ बोल रहा है आपके साथ। इसके मुतल्लिक जैसे ही कोई भाई कंफर्म न्यूज आएगी मकतब अमल जवाज़ात या वज़ारत दाखिला की तरफ से, वो आप भाइयों के साथ वक्तन फ़वक्तन मैं शेयर करता रहूंगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज जी।